हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha. Welcome to my channel for you and your child. हम किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, चाहे वो स्कूल या College के एडमिशन के लिए या फिर किसी जॉब के लिए, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि एग्ज़ाम कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के होंगे और उस सब्जेक्ट्स के किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। ये दो चीज़ें आपको पता हो और साथ ही आपको पिछले साल का Question Paper मिल जाए, उस एग्ज़ाम के लिए पिछले साल किस तरह का Question Paper आया था वो अगर आपको मिल जाए तो आपकी तैयारी बहुत ही आसान हो सकती है। पिछले video में मैंने आपको बताया था कि Navodaya Vidyalaya Class 6 में एडमिशन के लिए कौन-कौन से सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम होता है और हर सब्जेक्ट से किस तरह के सवाल एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। इस video में मैं बताऊंगी कि किस तरीके से आप Navodaya Vidyalaya Class 6 का पिछले साल का Question Paper download कर सकते हैं। पिछले साल Class 6 में एडमिशन के लिए किस तरह का क्वेश्चन बुकलेट एग्जामिनेशन में बच्चों को दिया गया था वो आप बहुत ही आसानी से घर बैठे डाउनलोड कर सकते हैं। ये बुकलेट देखकर आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि एग्ज़ाम में किस तरह के सवाल आते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आते हैं, कितना टाइम दिया जाता है, क्या डिफ़िकल्टी लेवल होगा और साथ ही क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं एग्जामिनेशन के दौरान। इन सारी चीज़ों की जानकारी आप घर बैठे पहले ही ले सकते हैं। उस क्वेश्चन बुकलेट को आप सॉल्व करके भी देखें कि आप उसे कितना सॉल्व कर पा रहे हैं। इससे आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि आपको अपनी तैयारी किस तरीके से करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है गूगल पर और वहां पर आपको टाइप करना है Navodaya Vidyalaya. ये नीचे लिखा हुआ ऑप्शन आपके सामने आ गया, Jawahar Navodaya Vidyalaya. इस पर आपको क्लिक करना है। एक नया पेज आपके सामने ओपन हो रहा है और सबसे पहला ऑप्शन है navodaya dot government dot in, Navodaya Vidyalaya Samiti, ये नीचे लिखा हुआ है। इस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। आपके सामने Navodaya Vidyalaya का पेज ओपन हो जाएगा और सामने ही ये लिखा है click here to submit online application form for class 6 test 2021। इस ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे। ये क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन हो रहा है और नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ लिखा है click here to apply online. इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक नया पेज आपके सामने ओपन होगा और उसी में आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी Class 6 के एडमिशन से रिलेटेड। किस तरह के एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, किस किस सब्जेक्ट्स का एग्जाम होता है, कितने मार्क्स का सवाल होता है, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिलेगी।
आप यहाँ देख सकते हैं कैंडिडेट कॉर्नर लिखा है और इसमें अलग-अलग इंफॉर्मेशन दी गई है। अगर आपको प्रोस्पेक्टस देखना है तो ये ऑप्शन आपको क्लिक करना है, रजिस्ट्रेशन करना है तो इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे और प्रिंट करना है आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म का तो इस ऑप्शन को क्लिक करके प्रिंट करेंगे। हमें चाहिए पिछले साल का क्वेश्चन बुकलेट, तो आपको option previous year question booklet इसे क्लिक करना है। आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ओपन हो जाएगा पिछले साल का Class 6 का क्वेश्चन बुकलेट। पेज ओपन होने में थोड़ा टाइम लग सकता है। ये सामने खुल गया आपका टेस्ट बुकलेट जो पिछले साल स्टूडेंट्स को दिया गया था Class 6 में एडमिशन के entrance exam में। आप चाहे तो इसे यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। आप जब इस पर डाउनलोड करेंगे तो ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और आपके सिस्टम में आप जहाँ भी सेव करना चाहते हैं उसे सेव कर दीजिए और उसे आप बाद में देख सकते हैं। ये टेस्ट बुकलेट English में है, लेकिन जिस भी लैंग्वेज में, जिस भी भाषा में आपने एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई किया है उसी भाषा में आपको टेस्ट बुकलेट दी जाएगी। ये इसमें आपको पहले पेज में लिखना होता है रोल नंबर जो आपको मिलेगा, एडमिट कार्ड पर लिखा होगा, आपका नाम और आपका सिग्नेचर। टोटल टाइम दिया जाता है 2 घंटे का और मैक्सिमम मार्क्स होता है 100। नीचे जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कैंडिडेट्स के लिए। सबसे पहले जो लिखा हुआ है वो ये कि टेस्ट बुकलेट में 16 पेजेस हैं। जब आपको टेक्स्ट बुकलेट मिल जाए तो आप पेजेस जरूर काउंट कर लें कि उसमें सारे पेजेस हैं कि नहीं। इस क्वेश्चन बुकलेट के साथ आपको OMR sheet दी जाएगी, वो आंसर शीट होगी। हर सवाल का जवाब आपको OMR sheet पर मार्क करनी है। जो OMR sheet में हर सवाल के लिए 4 ऑप्शंस दिए जाएंगे और जो ऑप्शन सही है उस ऑप्शन को आपको सर्कल करना है। नीचे आपको एग्जाम्पल भी दिखाया गया है कि अगर क्वेश्चन नंबर 37 है उसका आप आंसर करने वाले हैं तो 4 ऑप्शन दिए गए होते हैं क्वेश्चंस में ए बी सी डी। अगर आपको लगता है कि क्वेश्चन नंबर 37 का आंसर सी है तो सी वाले सर्कल को आपको फिल करना है। आपको फिल करना होगा ब्लैक या ब्लू बॉल पेन से। आपको पेंसिल का इस्तेमाल नहीं करना है, ब्लैक या बॉल पेन का ही इस्तेमाल करना है अपने सवालों के आंसर को फिल करने के लिए। और इसमें किसी भी तरह का कट नहीं करना है, कोई इरेज करने की कोशिश नहीं करनी है, इसलिए ध्यानपूर्वक आप अपने आंसर को पहले समझ लें कि क्या होगा, फिर ही आप उसको सर्कल करें। एक बार आपने कर लिया से आप ना ही कट कर सकते हैं ना ही इरेज करके दोबारा लिख सकते हैं। 2 घंटे का टाइम होगा 11:30 बजे सुबह से लेके 1:30 बजे तक का।
और एग्जाम में तीन सेक्शंस आएंगे और सारे सवाल जो एग्जाम में आएंगे वो होंगे ऑब्जेक्टिव, यानी क्वेश्चंस दिया हुआ होगा और उसके आंसर के लिए चार ऑप्शंस दिए होंगे। एक ऑप्शन उसमें से सही है, उसे आपको सेलेक्ट करना है। जो दिव्यांग स्टूडेंट हैं, डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट हैं, उनको 30 मिनट का समय एडिशनल दिया जाएगा अपने पेपर को पूरा करने के लिए, यानी टोटल उनको ढाई घंटे का समय दिया जाएगा। इस बुकलेट में तीनों सेक्शन के क्वेश्चंस होंगे, टोटल 80 क्वेश्चंस होंगे और टोटल मार्क्स होगा एग्जामिनेशन का 100। 15 मिनट का एक्स्ट्रा टाइम आपको दिया जाएगा जिसमें आप सारे इंस्ट्रक्शंस को अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं, अपना नाम, रोल नंबर सब कुछ लिखेंगे। साथ ही आप ये भी चेक कर ले कि सारे पेजेस उसमें है कि नहीं। उसके बाद दो घंटे का टाइम आपको Question Paper को सॉल्व करने के लिए दिया जाता है। तीन सेक्शन में पहला सेक्शन होगा मेंटल एबिलिटी का, जिसमें 40 क्वेश्चन होंगे और टोटल मार्क्स होगा 50। सबसे ज्यादा सवाल और सबसे ज्यादा मार्क्स मेंटल एबिलिटी वाले टेस्ट में ही है। दूसरा सेक्शन होगा अर्थमेटिक टेस्ट का, क्वेश्चन नंबर 41 से 60 तक का, इसमें 20 क्वेश्चंस आएंगे और टोटल मार्क्स होगा 25। तीसरा सेक्शन होगा लैंग्वेज टेस्ट। लैंग्वेज टेस्ट में उसी लैंग्वेज का टेस्ट होगा जिस लैंग्वेज को आपने एग्जामिनेशन के लिए ऑप्ट किया है। Navodaya Vidyalaya 20 भाषाओं का ऑप्शन आपको देता है। उन 20 भाषाओं में से किसी एक भाषा को आपको चयन करना है, उसी भाषा में आपका एग्जाम होगा और उसी भाषा से संबंधित ये लैंग्वेज टेस्ट का Question Paper आपको मिलेगा। तीनों सेक्शन को पास करना बेहद जरूरी है, तभी आप एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे। अगर आपने किसी एक सेक्शन में बहुत अच्छा कर लिया और दूसरे सेक्शन में आपने मिनिमम स्कोर जो है, पासिंग मार्क्स है, वो आप नहीं ला पाए तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। इसलिए इस बात को ध्यान में ज़रूर रखें कि तीनों सेक्शन में स्टूडेंट को पास करना बहुत ज़रूरी है। टाइम दो घंटे का दिया जाता है, इसलिए अपने टाइम को इस तरीके से डिवाइड करें कि आप निश्चित समय पे तीनों सेक्शन के क्वेश्चंस को ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर पाएं। मेरा सजेशन ये रहेगा कि एक घंटा आप मेंटल एबिलिटी टेस्ट के लिए दीजिए, क्योंकि वो 50 मार्क्स का पेपर होगा, और आधा आधा घंटा अर्थमेटिक टेस्ट और लैंग्वेज टेस्ट को दें। जो भी सेक्शन आप पहले अटेम्प्ट कर रहे हैं उसके सारे क्वेश्चन को एक चलती फिरती निगाह से आप देख लें और जो आपको लगता है कि सवाल आसान है उसे आप पहले सॉल्व करें, फिर मुश्किल वाले सवालों पर आएं। क्योंकि अगर आप पहले ही मुश्किल वाले सवाल को करने बैठ जाएंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि उसी में सारा वक्त आपका चला जाए और बाकी के आते हुए सवाल भी आपसे छूट जाए। इसलिए जो सवाल आपको आ रहा है उसे फटाफट करते जाएं। बाद में जो मुश्किल वाले सवाल हैं उसमें आप गेस वर्क भी कर सकते हैं, अंदाजे से भी आंसर मार्क कर सकते हैं कि एग्जाम में किसी भी तरह की नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है।
मतलब कि अगर आप किसी सवाल का गलत आंसर भी लिखते हैं तो उसके लिए आपका कोई भी मार्क्स नहीं कट किया जाएगा। रफ वर्क करने के लिए क्वेश्चन बुकलेट का आखिरी पन्ना आपको दिया जाता है, पेज नंबर 16, उसी में आपको रफ वर्क करना है। आपको ओ एम आर शीट पर किसी भी तरह का रफ वर्क नहीं करना है, इस बात का आप ध्यान रखें। ओ एम आर शीट को आप सिर्फ आंसर को मार्क करने के लिए यूज करेंगे, वो भी सिर्फ ब्लैक या ब्लू बॉल पेन से। जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं पिछले साल का Question Paper किस तरीके का आया था। Section number 1 mental ability test. सारे मेंटल एबिलिटी टेस्ट में नॉन वर्बल रीजनिंग के ही सवाल होते हैं। ये आप स्क्रॉल करते जाएंगे तो ये आप देख सकते हैं पैटर्न है, मिरर इमेज है, पेपर फोल्डिंग, ये सारे सीरीज कंप्लीशन है। इन सब चीज़ की डिटेल में मैंने डिस्कशन पिछले video में किया हुआ है, आप उस video को ज़रूर देखें, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। दूसरा सेक्शन आ गया अर्थमेटिक टेस्ट का। इसमें 25 क्वेश्चंस हैं, ये आप क्वेश्चंस देख सकते हैं। अर्थमेटिक सेक्शन के लिए भी कौन-कौन से Important Topic है जिसकी आपको तैयारी कर लेनी चाहिए, वो भी मैंने पिछले video में डिटेल में समझाया हुआ है। तीसरा सेक्शन होगा लैंग्वेज टेस्ट का। इसमें अलग-अलग पैसेज दिए गए हैं और उस पैसेज को आपको पढ़ना है और उससे अच्छी तरह समझकर नीचे दिए सवालों के जवाब आपको लिखने हैं। या तो क्वेश्चन आंसर्स हो सकता है या फिर उस पैसेज में दिए हुए किसी भी शब्द का मतलब हो सकता है, उस शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, उसकी मीनिंग क्या होगी, ट्रू एंड फॉल्स हो सकता है। जो भी सवाल आएंगे वो इस पैसेज से रिलेटेड ही होंगे, इसलिए पैसेज को ध्यान से पढ़ के आपको आंसर करना है। सजेशन मेरा ये रहेगा कि पहले आप क्वेश्चन को एक बार पढ़ लें, उसके बाद पैसेज पढ़ना शुरू करें, ताकि आपको दिमाग में रहे कि कौन-कौन से सवाल है और जब उस सवाल से रिलेटेड आप लाइन पर जाएं तो आपको ध्यान में आ जाए और उस जगह को आप पेंसिल से मार्क कर लें। इस तरह से आप जब पैसेज पढ़ेंगे तो आपको सवालों को सॉल्व करने में कम टाइम लगेगा। ये लास्ट पन्ना होगा स्पेस फॉर रफ वर्क। यहाँ पर आप जितने भी रफ वर्क हैं आप कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये video आपके काम की होगी, तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी SUBSCRIBE जरूर कीजिए। Thank you so much for watching this video.